मुंबरा में ट्राफिक विवाग की कारवाई लगातार जारी रहती है और अपने स्टाइल में काम करने के लिए जो मुंबरा के ट्राफिक इंचार्ज है सुरेस लंभाते वो जाने जाते हैं पिछले दिनों काफी विवादों में भी रहे लेकिन फिर भी मुंबरा के जो ट्राफिक की कारवाई है वो ये जारी रखे हैं हम इनी से कुछ सवाल करेंगे आज ट्राफिक की कारवाई को लेकर और जो जनता के सवाल है वो भी हम इन से आज पूछेंगे सुरेश लंभाति जी आपको सात महीना हो गया यहाँ पर चार समभाली हुए और आप जिस तरह से सहर में कारवाई कर रहे हैं इसको लेकर आपके उपर तरह-तरह के सवाल भी उठ रहे हैं कि आपके कारवाई के दौरान जो है काफी हंगामा हो रहा है और आपके उपर जो है म मार्पीट के भी आरोप लग रहे हैं कि आप लोगों को मार्पीट भी रहे हैं क्या करेंगा अईसा मार्पीट वगर कुछ नहीं रहता है हम मैं अभी फर्वरी में आया हूँ गए साथ महिने में हमने कम से कम 45-46,000 केसिस किये है 60-65,000 का जुर्माना हमने जमा किया है सरकार को जमा किया है और बहुत अच्छी कारवाई चल रहे हमारी उसमें छोटे-छोटे बच्चेों की कारवाई है without license की कारवाई, helmet की कारवाई है, black film की कारवाई है, mobile की कारवाई है जो दारूपी के गाड़ी चला रहे हमारे bypass पे रोच हम 6, 7, 8, 10, 10 cases करते हैं दारूपी के गाड़ी चलाने वाला अभी गए 7 महेने में ऐसा major कोई भी बड़ा accident नहीं हुआ है हमारे इदर क्योंकि हमारी कारवाई इतनी तेज चल रही है कि बच्चे लोग अभी काड़ी चलाना भी बहुत कम हुआ है हमारी कारवाई की वज़े से और ये मारपीट का आरोफ होता है वो गलत है वो ऐसा जान बुझ के लगाता है अभी तक आपके पहले भी दो इक दो तीन जो है ट्राविक इंचाज आए लेगिद उन लोगों के कारवाई के दोरान कभी पही मारपीट की खबरे आई तो फिर आपके ही कारवाई के दोरान आईसी खबरे क्यूं आती है इसके पहले गए 15-16 साल का हमने जो चार्ट है हमारा वो भी चेक किया इतना बड़ा कारवाई मुम्रा शेहर में नहीं हुआ था ज्यादा से ज्यादा कारवाई बहार होता था क्योंकि मुम्रा में पहले थोड़े ट्रापिक कंजेशन भी था लेकिन हमने आने मैं आने के का मसला भी इधर हाल हुआ है अभी तक तो इतना ट्रापिक स्मूठ चल रहा है कि कोई भी प्रॉब्लिम नहीं आ रहा है और हमारी कारवाई की वज़े से इतना फरक पड़ा यहां पर लोगों का ये भी कह रहा है कि आप लोग जो यहां सिर्फ कारवाई ही करते हैं और जो ट्राफिक का का खॉटेबल अगर सड़कों पर होना चीए तो जाधतर जो एउनलोगों को सील फाटा कल्यान फाटा यहां पर देखा जाता है तो रात के समय में स्कूल छूटने के समय में काफी ट्राफिक होती है तो उस समय कोई काउंस्टेबल कोई क्यों नहीं मौजू रहता जो है ट्राफिक को संभालने के लिए ऐसा कुछ नहीं है हमारे पॉइंट है गाव में दो तीन पॉइंट है वहां हमारे लोग खड़े रहते हैं लेकिन फिलाल अभी गए महिने से हमने क्या किया है कल्यान पाटा शील पाटा जहां पर यह डोंबियुली कल्यान का जो स साथ बज़े से बारा बज़े तक और शाम को पाच बज़े से लेके रात को दस बज़े तक इसका वज़े से हम सब लोग उदर काम जादा कर रहें और उसका अभी अपने हुप Gudelut भी बहुत अच्छा मिल रहे है हाँ वही वाई जंग्शन, शील फाटा, कल्यान फाटा, दहिसर, महपा, जो पलावा का जो मेन ट्रापिक था वो एकदम नॉर्मल हुआ है, सुबा मतलब जब पीक आवर्स है, मौर्निंग 8 बजे से लेके 11 बजे तक, और शाम को रिटन क्राउट रहता है, 5 बजे से लेके 9- 9-9 बजे तक, अभी एकदम नॉर्मल हुआ है, लोगों को 10-15 मिनित से जादा उदर खड़ा रहने की ज़रुत नहीं बढ़ती है, जो कवसा कबरस्तान है, वहाँ पर जो है, बीच में रोट की डिवाइडर नहीं, जिसके वज़े से लोगों को समझ में नहीं आता कि इहर स जाने वाले, दोनों आमने सामने हो जाते हैं, और ट्राफिक उसके वज़े से जाम होती है, तो क्यों ना वहाँ पर बीच में भी डिवाइडर लगा जाए, आने जाने वाले जो है, एक ही रूट पे ना आए, एक्चुली रमजान के पहले हमने इसे सब जो डिवाइडर के ग्याब थे, वो पूरे पैक किये थे हमने, लेकिन उदर के लोकों लोगों ने रात को निकाल के रखे हैं या तोड़ दिये है, लेकिन अभी फिर महानगर पालिगा को हमने लेटर दिया है, अभी वो दुबारा पैक कर रहा है अभी और साथ महीना हो गए है सेर आपको आके, साथ महिने के अंदर आपने मुमरा, कल्यान फाटा, सील फाटा, सब मिला के आपने कितनी कारवाई किया है हमने अभी तक 45,000 कारवाई किया है, केशिस किया है, और 60-60,000 लाग तक जुर्माना हमने जमा किया है, आज तक, उसमें सभी टाइप के केशिस हैं हमारे, अचाब मुम्रा शहर में सबसे ज्यादा आपने कारवाई किस पर किया, आटो आलो पर किया है, या फिर जो बाइक चा आलो पर जादा कारवाई हुए है, उन में क्या है, वो खाली लाइसन निकालते है, लाइसन का बाहर रहता है, उनको बैच नहीं है, तो उनको रिक्षा नहीं चला सकते हैं, बैच अगर बिना बैच का रिक्षा चलाएगा, कितर एक्सिदेन हो गया, तो उसका इंशुरस न जंता जो कहीर ही बाता लगे। लेकिन फिर भी इसके बाव जो जंता का इक सवाल और है कि जो रोट के साइड में इ manifestation पारकिंग नोग ट्राफिक के लिए कारवाई कर रहे हैं लेकिन जो पारकिंग की गए हूँ उस पर कारवाई क्यों नहीं कर रहे हैं। कही 1989 कहीं लोगों का मानना है कि उसकी वज़े से भी ट्राफिक जाम हो रही हूँ नहीं ऐसा नहीं पार्किंग के कारवाई भी हमने चालू किया है अभी जो जो गाड़ी बहुत दिनों से खड़ी है उनके उपर हम स्टिकर का लगा रहे है अभी इसका नतिजा इतना अच्छा निकल रहा है कि बहुत गाड़ी है अभी गए चार-पाज दिन में हमने कम से कम ऐसे सत्तर असी गाड़ी के उपर हमने कारवाई किया है उनमें से चार-पाज गाड़ी हमने निकल के हमारे आपिस में आके पैसा बरके वो लोग छोड़ा के लेके गए है अभी अच्छा रिजल्ट सामने आने लगाया और हमारा कारवाई वही जारी है लोगों का कितना विरोध रहेगा लोग कारवाई करने को भी बोलते हैं विरोध भी करते हैं लेकिन हमारा कारवाई जो है वो जारी रहेगा हमारा सर कहीं न कहीं लोगों के दिल में ये भी है कि आप सिर्फ मुम्बरा में ही कारवाई करते हैं कभी तनवर नगर में, कभी हम्रीत नगर में, कभी मुम्रा पुली स्टेशन के पास। लेकिन लोगों का कहना कि आपका एरिया जो है। रेती बंदर तक आता है, दिवा आता है। और आप लोग कभी यहाँ कारवाई क्यों नहीं करते हैं। नहीं ऐसा नहीं है हम रिती बंदर में भी कारवाई करते हैं हमारा दिवा में कारवाई जो है पूली स्टेशन के लोगों के साथ में पूली स्टेशन को साथ लेकर हम दिवा में भी बहुत बड़ी कारवाई की है हमने कल्यान शील फाटा वाई जंक्शन में तो हमेशा चालो रहेगी मुंबरा शहर में कहीं न कहीं सुरेश लंबाते के उपर आरोप भी लगता रहा कि ये सिर्फ मुंबरा में ही कारवाई कर रहे हैं लेकिन जब इसे सवाल किया गया तो उने कहा हमारी कारवाई रिती बंदर दीवा सील फाटा कल्यान फाटा हर जगहां जारी है और पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें